Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आए हूँ आप सभी के लिए। अगर आपने भी Delhi Police MTS का फॉर्म अप्लाई किया था और आपकी परीक्षा होने वाली थी, एडमिट कार्ड आ चुके थे उसके, तो उसी को लेके बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इस वीडियो को अंत तक देखें क्योंकि इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तों, इसकी जो डेट है वो चेंज कर दी गई थी, परीक्षा तिथि जो थी वो चेंज कर दी गई थी, परिवर्तन हुआ था बहुत बड़ा, वो आपको पता होगा। लेकिन आज मैं ये बताने वाला हूँ आपको कि आज सत्रह तारीख है और सत्रह तारीख को जिन लोगों की परीक्षा है वो परिवर्तित नहीं हुई है। मैं आपको दिखा देता हूँ ये पूरा नोटिस, ये देख सकते हैं आप, ऑफिशियल नोटिस है पूरा, और मैं आपको दिखा देता हूँ नीचे देखिए, ये चार तारीख से लेके पंद्रह तारीख तक जो परीक्षा होने वाली थी, चार तारीख से लेके दोस्तों ये पंद्रह तारीख तक जो परीक्षा होने वाली थी, इन सब की डेट चेंज करके देखिए चार तारीख की जो डेट है वो छब्बीस तारीख कर दी गई थी न्यू डेट। पाँच तारीख को जो एग्ज़ाम था वो सत्ताईस को है दिसंबर के महीने में, और जो कि जो छः छः दिसंबर को पेपर होने वाला था वो अट्ठाईस दिसंबर को है, जो सात को होने वाला था वो उनतीस दिसंबर को है, जो आठ को होने वाला था तो वो दो जनवरी दो हज़ार उन्नीस में पहुंच चुका है। तो ये आप पूरी डेट देख सकते हैं, ये जो चेंज हुई है ये ग्यारह सीरियल नंबर ग्यारह यानी पंद्रह तारीख तक के जो एग्ज़ाम थे वो चेंज हुए हैं। और इसके बाद बता देता हूँ मैं आपको, जो सत्रह तारीख से एग्ज़ाम है वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुए। आप यहाँ देख सकते हैं नो चेंज लिखा हुआ है। अगर आपका सत्रह तारीख से पेपर है, आपकी डेट सत्रह हो या उसके बाद है अट्ठारह तक, अगर आप भी ये सोच रहे हैं कि डेट में परिवर्तन हुआ है तो आपकी में नहीं हुआ है। सत्रह तारीख का परीक्षा सत्रह को ही है और आज सत्रह तारीख ही है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। और जिनका कल को होगा अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस और चौबीस, तेईस तारीख को नहीं है, चौबीस वो नो चेंज है दोस्तों। तो ये मैं इस वीडियो को मैंने इसीलिए बनाया कि कभी आप भी ये सोच रहे हो कि अरे एग्ज़ाम डेट बढ़ गई है, बढ़ गई है, तो ये सत्रह तारीख के बाद का नहीं है, सत्रह को आज परीक्षा है। अगर आप भी हैं उन्हीं कैंडिडेट्स में से हैं तो जल्दी से अपना एडमिट कार्ड दे चेक करिए कि आपकी डेट कब है। तो दोस्तों इस नोटिस में सिर्फ इतना ही। आने वाले समय में इस भर्ती को लेके जितनी भी रिजल्ट या आंसर की या सूचनाएं आएंगी सब हम अपने चैनल के माध्यम से आप सभी तक पहुंचाएंगे। आपसे निवेदन है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।